उधारण चार नो वर्गमूल तीन धन साथ वर्गमूल पाँच में साथ वर्गमूल तीन रिण पाँच वर्गमूल पाँच का योग करो हमें नो वर्गमूल तीन धन साथ वर्गमूल पाँच में साथ वर्गमूल तीन रिण पाँच वर्गमूल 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 पाँच वर्गमू का योग करना है तो योग करने के लिए हम जो पहले हमारे पास दिया है संख्या इसे एक कोश्टक मिलेंगे और दूसरी संख्या को हम दूसरे कोश्टक मिलेंगे और इसका योग करेंगे तो योग करने के लिए धन का चिन लगा है हमने अब आगे दिखते हैं कोश्टक जब हम खोलेंगे धन की संख्या है यहां धन की संख्या है यहां पर भी धन की संख्या है कोश्टक खोलने पर चिन्नों का में कोई बदलाओ नहीं आएंगा तो हमने जब चिन कोश्टक को खोला तो हमें 9 वर्मूल 3 धन 7 वर्मूल 5 प्राप्त हुआ और उसी तरह से दूसरे कोश्टक को खोलेंगे तो 7 वर्मूल 3 रिन 5 वर्मूल 5 प्राप्त होंगा अब यहाँ पे पहले पद में वर्मूल तीन है और तीसरे पद में भी वर्मूल तीन इनको हम एक साथ लिखेंगे नौ वर्मूल तीन धन साथ वर्मूल तीन उसी तरह से धन साथ वर्मूल पाँच रिण पाँच वर्मूल पाँच यह अपस में या तो इसका योग हो सकता है या यह घट सकती है तो यहाँ पे 9 वर्मूल 3 धन 7 वर्मूल 3 में हम यहाँ पे वर्मूल 3 को उभैनिश लेंगे तो संख्या हमारे पास 9 धन 7 कोष्टक में होंगी वर्मूल हमने 3 उभैनिश निकाला उसी तरह से 7 रिण 5 हमारा कोष्टक के अंदर होंगा और उभैनिश संख्या वर्मूल 5 कोष्टक के बाहर होंगी यहाँ पे 9 धन 7 जो है 16 वर्मूल 3 धन 7 को जब हम 5 से घटाएंगे तब हमें 2 प्राफ्त होंगा 2 वर्मूल 5 अब चूकि वर्मूल 3 और वर्मूल 5 अपस में इसका योग नहीं हो सकता तो 16 वर्मूल 3 धन 2 वर्मूल 5 हमारा दो संख्याओं के योग का उत्तर आया यहाँ इस उधारण का हल होगा